नमस्कार मैं निहा जोशी आप देख रहे हैं The Fact India बालोत्रा में SP Office के बाहर निर्दलिय प्रत्याशी रविन सिंग भाटी का धर्ना चार घंटे बाद खतम हो गया था इस धर्ना इस्तल पर निर्दलिय प्रत्याशी रविन सिंग भाटी को सोचल मिडिया पर रोहित गोदारा का पूरी सर नाम के आईडी से धमक्या दी गई भाटी बालोत्रा में SP Office के बाहर अपने समर्थकों के साथ मोजूद थे बाटी को वार्था के लिए SP Office बुलाया गया करवाई का अस्वाशन में दिया गया है इससे पहले राजस्तान में बाढ़मिर जैसल में लोकसवा से निर्दलिय उम्मीदवार रविनर सिंग भाटी धर्ने पर बैठ गये थे बाटी समर्थकों के साथ मारपीट और चनाव में गड़बडी का हारोप लगाते हुए SP कारल्य के बाहर धरने पर बैठे थे आज सुबे उन्होंने एक ट्वीट किया था इसमें SP Office का घिराव करने की चेतावनी भी दीती दूसरी तरफ हजारों के संक्या में भाटी अपने समर्थकों के साथ पुलिस्टेशन पहुचे तो आपको दिखा देते हैं कि किस तरह से वहाँ पे माहौल बना और हजारों के संक्या में उनके समर्थक भी पहुचे अंडि मुरसा पुलारको कोई भी तरीकेरों लोग अल्टरों इसी को नहीं आगा है, ये दीजिए माना भरोशा होतो, और पूरे ये चेत्र ना भरोशा होतो, कि परशासन निश्पक्षरू प्रमीना चुनाव करा है, पर मना पर तुख है, कि जे चुनाव परचर पंद हुऊ, उवेरे धोरी सी सुरक्षा को लेकर जिले भर से अतरीक तो पुलिस जापता तैनाथ किया गया है दर असल बायतू पुलिस ने शुकरवार को मतदान के दिन कई भाटी समर्थकों को गिरफतार किया, पूरा मामला आपको बता देते हैं कि रविंद सिंग भाटी क्या कुछ कहते हैं नजर आ रहे हैं अपने सफाई में और पूरा मामला क्या कुछ था, रविंद सिंग एक दो लोगों पर ऐसी वारदात करना, आप सोचें कि जान माल का खत्रा हो सकता था, थार में कभी ऐसा देखा नहीं गया, कि ऐसी अप्रिये गटनाएं वी, चुनाव खूब हुए, कई की सारे बजूर्ग मुझे कल मिले, उन्होंने का चुनाव खूब हुए, पर ऐसी ग बूतों पर फर्जी पोलिंग हुई, बूत कैप्चर के परियास हुए, हर तरीके के वो साजिस और सदेंतर हुए, तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो कही न कहीं अभी बोखलाई हुई है, जिनको हार दिख रही है, वो बोखलाई हुए, तमाम तमाम हर तरीके के साजिस हैं और सदेंतर कर रहे हैं, और उनका जवाब कल जनता वोट की चोट के साथ दे चुकी है, और चार तारीक को फेटियां खुलते हैं, उनको पूरे तरीके से जवाब भी बोखलाई हुए, तमाम पूरक और पक्सपात के साथ मैं ना करवाई हैं कि, कई सारी गाडियों को बिन किसी रीजन के जब्द किया गया, पॉलिंग वाले दिन, एजेंट्स के साथ में कई जगा आथफाई वी, मारपीट वी, कई जगा अपर ये गटनाएं वी, परसासन आगमून के सो रहा था, मैं आपको कहना चाहूँगा, की साब, काता ही ये चीज़ इस विकारे नहीं है, मैंने जैसी चुनाव शुरू होने हो थे, उसमें लगबख 420 बूतों की लिष्ट दी थी, कि ये सेंसिटिव है, पर उन बूतों पे किसी तरीके की कोई कारवाई नहीं की गई, और अलग अलग जगा पे, अलग अलग लोगों के साथ में, इस थार का सोहार्द बिगाड़ का परियास किया गया, मैं उसके विरोध में, आज तमाम उन लोगों के विरोध में कारवाई करवाने के लिए आया हूँ, क्योंकि अभी तक परसासन ने किसी तरीके की कोई कारवाई नहीं किये, और मैं चाहता हूँ कि जो दोसी है, वो गिरिपतार हो, और निर्दोसों को मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप परसासन के साथ अभी वारताओं का दौर चल रहा है, और जैसे कोई निसकर्स निकलता जल्दे आपके, अभी आपने का आरोप लगा है कि कल मैंने कई बार खौन की, कई बूट पर हमारे साथ सही नहीं होता, बूट के अप्ति दिन क कोई जापता नहीं पहुंच पाया, कई सारी अपरिये गटनाएं भी, कल जो वोटर जो परवासी थे, वो बाहर से आ रहे थे, उनकी गाडियों को रुखवाया गया, उनके साथ अब अधर वेवार किया गया, और मुखे रूप से जहां पे सांति पुन तरीके से सब चीज कई सारे युवाओं के साथ मार पीट की गई, अकेला और मोब लिंचिंग एक तरीके से आप देख सकते हैं कि 100-200 जणों के द्वारा एक दो लोगों पे ऐसी वारदात करना, आप सोचें कि जानमाल का खत्रा हो सकता था, थार में कभी ऐसा देखा नहीं गया, कि ऐसी अपर इस एटिक सकते हैं विवारता हुई, क्या आप संतूर्थ नहीं हुए उटी कारवाही से तभी आपको बाडमेर से यहां पर आना पर आपादाए हुए? ज़्यादा जरूरत यहां पे थी और यहां पे फोर्स नहीं थी तो यह तमाम चीज़ें भी यह तमाम गटां गटी आपको कहना चाहूंगा कि कल सो से ज़्यादा बूतों पे फर्जी पोलिंग भी बूत कैप्चर के परियास हुए हर तरीके कि वह साजिस और सदेंटर हुए जो कहीं न कहीं एक कम्यूनिटी के अंदर एक सोसाइटी के अंदर नहीं होने चाहिए बिल्कुल अभी सो से ज़्यादा लोगों को डेटेन किया गया है लगबग चार सो से ज़्यादा गाड़ियों को सीज करके रखा गया है कई सारे F.I.R. हमने दे दी है पर अभी तक दर्ज नहीं की गई है मैं तमाव उन चीज़ों को लेके आया हूँ और मुझे लगता है कि आने वाले समय में ये काम होंगे अगर नहीं होंगे तो ये दरना जारी को पूरे तरीके से चुनाओ को परवादित किया गया है आपको पताना चाहूंगा कि हर संभव इन्हों ने परियास किया कि कैसे भी करके ये चुनाओ जो है अलग डारेक्शन में चला जाए लोगों ने इस चुनाओ को विकास और मुद्दों से हटा के जाती बाद पे ये चुनाओ ले आए क्योंकि उनको पता था कि रविंदर जी जाएगा हार की बोखला हट कहीं न कहीं जादा थी पर मुझे थार की जनता पे बाडमिर जस्मेर और बालोतरा की जनता पे विश्वास है कि उन्होंने इस चुनाओ को सोहार्द के साथ में आगे बटाया और उन्होंने विश्वास जताया तमाम पॉलिटिकल पालोती जो कहीं न कहीं अभी बोखला की जिनको हार दिख रही है वह बोखला है हुए तमाम हर तरीके के साजिसें और सडेन तर करनें और उनका जवाब कल जनता वोट की चोट के साथ दे चुकी है और 4 तारिक को पेटियां खुलते हैं उनको पूरे त पुलिस प्रशासन के हाथ पाउं फूल गए बाटी के एलान के बाद बालोतरा पुलिस अदिक्षक का लाले शामली में तब्दिल हो गया जिले भर में अतरिक्त पुलिस जापता बुलाये गया बीड इतनी कि कडी दूप में भी भाटी के समर्थक में भयंकर तरीके से भीड देखी गई और सैकडो के संक्या में लोग वहाँ पर मुझूद हो गए चली दिखाते हैं आपको कि किस तरह से नारे लगाते हुए नजर आए और न्याय की मांग करते हैं परा आप मकादी जर आपको कि जर आपको कि करते हैं सथ्या आज आप बलोगे रहिए नाओ कले चुनाव वहाँ माना उन्नीद हती कि चुनाव पूरत ही के दी संथिकोर उसे निस्पच उसे कोई भी तरीके दो लोग अड़नो विश्य कोनी आपे यह दीजो माना भरोशा होतो और पूरे यह चेत्र ना भरोशा होतो कि परशासन निश्पक्षरू प्रमीनो चुनाव करा है पर मना पर उतुख है कि जे चुनाव परचार बंद हुआ वेरे दोरी सी देर्भाद पक्सपात्र जर्ये पसा समना दूल कि प्राते हुए कमा पुल्टिकल लोगा रेशार रमाते यता भी साथी यता सक्ती सी कौना लोग यता वे सबना परेशान के लोगा यह कमा लोगा करियो फुलेजोका यक गाती ना जिकेर माता दौनोंगरों भी संदे आतो यह सबब रोका रोका रुए ना चन्थ कंड्रों परास करें ताकि की करी करें लोगारी आउजना पस्हार आउजना संतारी आउजना चतीशिकॉम करकास्ट आपके गाटिये प mart आशे सेब के लापकेंदा अपना ना शुरू करया। बाले चनाव पूरे सांतीर तरीकें होता परया। जहीं चनाव में पेल भी 420 मुतारी लिस्ट पुलीस परसेशन ना और चनाव आयोग ना दीन। में करयों कि साब एचिका भी पूट है तो पहुत जादा संसिटिव है। यह जिगा पूट कैप्चुरी वो लेर एचिंदा पेले आपे देवरार तक हर चीज उसे है। आप सब यह जगा बुखता इंतचाम करया। करसाथ यह जिगा 420 मादा फुका मादा गरिजी जगा परसासन ना लोगा सेव और जयतल मेरे मीना, सेकेरिटी वावस्ता नो मजबूत करयों नो, होर ज्यादा कधीन करयों परयास करें ताकि कम एकम पोलिंग सेव और जयतल मेरे मीना हो सके। कोई तरीके रहे आदम इना डिप्लॉय कोनी करियों। एक तरीके मिना स्वीजों पक्सपात आलों कावम करियों। तो यह मंत्र मादे मिना, एस्बी अपीस आगे घरो-घरो हुए के सगा। जिसाब तो दोना इतनी पॉलिटिकल पार्टियारी सेवाइज करनी है। पॉलिटिकल पार्टियरो सुन्म लगा। और वर्दी जो धना दीनी है, यह वर्दी ना खुद नामान एं यह वर्दी ना अगारव ह। आप ये वर्दी नी लाज ना मत कम करो, ये वर्दी ना सरंसार मत करो, मारो निवजने आप सब्पाइब आप सब्पाइब लोगा ना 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 सब्पाइब लोगा न मैं का ले 700 जगह पॉन पूरा परसासनला एक एक जगारी बताई मैं को साब ये ये जगह इस्तियां गर्बर हो सके आप ये जगह पुक्ता वेवस्ता करो पर वी टेम भी मिना कहते हुए बढ़ दो कहें कि परसासनला गहरी नीन मिना सूप को रहे हो गहरी नीन और जाकर ये थार ही अपरायज लज्जित हुए ये थार हो महल खराब हिये और कई जगह जदे सांते चनाव खतम हुआ जदे चाहता कि सांतिपूर तरीके में चनाव खतम हुए जदा उम्झाद अपर्लिंग हुए कोई तरीके रो महों खराब नहीं हुए कोई तरीके रो आद्मी नपरेशानी नहीं हुए और ज़ते तक चुनाव कतम हुए तो धावड़ी की साथ तेर सो उन्दादा लोगा ना निंदो साला पुलीस आदा जबर्दस्ती हुआना पितेन करना किते हुए मैं तरी से के खियो कि हमें चुनाओ हो गया है तो क्यायों कि साथ बिल्कुल वे जल्दी यह ना फुरी करा अब सो के करी शारा जो भाई था जिकार रहा लोगा फ़ड़ी थी। हमार इलाज तक ही यह लोगां को ने कराई। और कई सारी काईडियों जो है वा आज भी ये जब्त है परसाशन्री पूरे तरीके में नम्मिली बख्ती रही आज भोगियेजी का जवाब माउन आई हो कि कालेज़ता लोगाना दांटिटेम करया उन्हामना जीत धीर नहीं धापे होगे जो रवेंदर गिरफ्तार वरवास तरीके में लोग तंतर रामी ना वे केरी भी आवाज ना दबागो निशको और केरू जो कहीं सारा लोगाना परियास करियों कि मैं परसाशन्रा परसाशन वेंसे भी माँ बेरो है वोड़ो जोगोरों भी ध्यान में भजकार लारे में धर्जी बोलिंग करावा वो कही अद भी बेरा ही बोड़ा क्राम लेया पर्जिवल वजरी ना इत्माम स्थिए तो खेरों कि जट तक यह तमाम बातारों तमाम सीतार छवाब नी मिले जटे तक आप नो भाईये रवंदर इज गा तपे पावने रमीना आख सबार बिच्विन अभे दोरों के लागो ने कूच आपर यह गद्दा हुई इसना तमार चीजा हुए आप लोगा कितना गिरुपतार करया कितना फाई आर दोर्ज करना है यह रुच्वाब माईयर आप सबार गोटे है यह आप पंच बात रहे वहले ना अपनायो आप लोगारी हवाज ना तबाउंड भयास करयो आप लोग तांसा ख़वरों के लिए बिजिट करें दफेक्ट इंडिया की वेबसाइट और डाउनोड करें दफेक्ट इंडिया एड़